Hey everyone, welcome to 1.5 GB online learning platform. ये CSS course है। इस CSS course में आपको बहुत सारी चीज़ें मैं CSS के बारे में समझाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं एक छोटा सा सैंपल आपको बता देता हूँ कि हम CSS का इस्तेमाल क्यों करते हैं, कैसे करते हैं और इसका क्या फ़ायदा होता है। तो इस छोटे से सैंपल से आप समझ जाओगे कि आपको CSS क्यों सीखनी चाहिए। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम पहले मैं आपको सैंपल बताता हूँ एंड इसके बाद कोर्स की डिटेल बताता हूँ। मैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में हूँ। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक index dot H T M L करके एक फाइल बना लेता हूँ और यहाँ पे अपना एच टी एम एल का बेसिक कोड ले आता हूँ। तो बेसिक कोड आ चुका है। मैं यहाँ पे आपको एक बटन डिज़ाइन करने वाला हूँ सी एस एस के थ्रू, जिससे आप समझ पाओगे कि हमें सी एस एस क्यों सीखनी चाहिए। मैं सबसे पहले यहाँ पे एक बटन का टैग लूँगा और सिंपल से बटन का नाम भी बटन दे दूंगा। और अब इस पर्टिकुलर फाइल को हम अपने ब्राउज़र पे ओपन करते हैं। तो यहाँ अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमारी नॉर्मल बटन कुछ इस तरीके से आ रही है। आप देख सकते हो इसमें मैं जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ तो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिल रही है। तो ये हमारी एक नॉर्मल बटन है। मैं क्या करता हूँ, इस बटन से रिलेटेड एक बटन और बना लेता हूँ, मतलब सेम यही वाली बटन बना लेता हूँ। मैं दोबारा से इस टैग को लूँगा और इस बटन का नाम भी बटन रख दूंगा और अब जाके रिफ्रेश करूंगा तो मेरे पास एक और बटन आ गई। लेकिन अब हम इस सेकंड वाली बटन को डिजाइन करेंगे with the help of CSS। मैं क्या करूंगा, इसको एक क्लास नेम दे दूंगा, क्लास होगी इसकी BTN। अब मैं यहाँ पे अपने हेड टैग के अंदर जाके स्टाइल टैग को लूंगा और यहाँ पे मैं CSS का डिज़ाइन करूंगा। मैं डॉट बी टी एन करके आ, मैंने क्लास बनाई थी तो मैंने डॉट बी टी एन ले लिया है। और मैं सबसे पहले इसका बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ। तो मैं बैकग्राउंड कलर इसका दे देता हूँ जैसे कि four C A F five zero. ये मुझे काफ़ी अच्छा कलर लगता है, ग्रीन कलर होता है। बॉर्डर इसकी हम हटा देते हैं, बॉर्डर कर देते हैं नन। कलर इसका दे देते हैं वाइट, मैं इसका कलर वाइट दे देता हूँ। पैडिंग दे देते हैं 15 पिक्सल्स एंड 32 पिक्सल्स। ये हमारी राइट लेफ्ट की पैडिंग होती है। इसमें हम चार पैरामीटर्स देते हैं, राइट, लेफ्ट और अप और डाउन की। तो इसमें मैंने सिर्फ और सिर्फ दो पैरामीटर दिए हैं। टेक्स्ट अलाइनमेंट इसमें रहेगा हमारा सेंटर में, तो मैंने इसका टेक्स्ट अलाइनमेंट भी सेंटर कर दिया है। टेक्स्ट डेकोरेशन रहेगी नन, तो मैं टेक्स्ट डेकोरेशन को नन कर देता हूँ। ये डिस्प्ले रहेगा हमारा इनलाइन ब्लॉक। इसके बाद इसका जो फॉन्ट साइज रहेगा, इसके अंदर जो भी टेक्स्ट लिखा होगा बटन, उसका जो फॉन्ट साइज रहेगा वो रहेगा 16 पिक्सल। और हम इसमें थोड़ा सा मार्जिन भी सेट कर देते हैं। तो मार्जिन हम इसका रख देते हैं जैसे कि 4 पिक्सल्स। इसमें भी हम चार पैरामीटर दे सकते हैं, लेकिन हम नहीं देंगे। कर्सर, कर्सर इसके ऊपर जैसे मूव होगा तो ये पॉइंटर बन जाएगा। तो हमने इतनी प्रॉपर्टीज़ दे दी हैं। और अब एक काम करते हैं, सिंपल से इसे कॉपी कर लेते हैं। हम इसमें हॉवर की प्रॉपर्टी भी लगा देते हैं। मैं BTN के बाद कॉलन लगा के हॉवर लिखूंगा और अपने ग्रीन कलर को थोड़ा सा डार्क कर दूंगा।
ठीक है? और अब जाते हैं अपने ब्राउज़र पे और रिफ्रेश करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी जो दूसरी वाली बटन थी वो कितनी डिफरेंट हो चुकी है in comparing of previous button. अगर मैं इसके ऊपर ले जा रहा हूँ अपना कर्सर पॉइंटर तो कैसे वो बदल रहा है। तो इस तरीके से आप कस्टम्स या फिर डिज़ाइनिंग या फिर और भी अच्छे डेकोरेशन करना चाहते हो अपने वेब पेजेस पे, अपने वेब HTML files पे, तो अब आप यहाँ पे CSS का इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस तरीके से हम बहुत सारी प्रॉपर्टीज़, बहुत तरीके के यहाँ पे डेकोरेशंस और बहुत तरीके की चीज़ें हम CSS के बारे में इस कोर्स में जानने वाले हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम आप 1.5 GB online learning platform पे CSS के इस कोर्स को फटाफट से एनरोल करो, क्योंकि इस कोर्स से आपको बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है।